Hello friends, welcome back to technical दोस्त और मैं हूँ आपका सौस्पनी नित कुमार तो आज हम एक और वीडियो लेके आगे हैं और इस वार जो वीडियो होने वाला है वो बिल्कुल हटके है, बिल्कुल अलग है आज के वीडियो में आपको रोमांश आने वाला है आज के वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही helpful होने वाला है क्योंकि ये बिल्कुल हटके है, मेरे जब मैं टॉपिक रखता हूँ अन्बॉक्सिंग का इससे बिल्कुल हटके है, आज मैं आपको एक सपर पिले जाऊँगा एक एकस्प्रेस वे के सपर पिले जाऊँगा और उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम मुझे आई वो सब मैं डिस्कस करने वाला हूँ तो सपर स्टार्ड होता है एनेच्टू, एनेच्टू हमारा जो स्टार्ड होता है देली से कोलकत्था तक जाता है जो मत्रा आगरा होते हुए कानपुर लकनव भाया कोलकत्था तो यह इंडिया का लवक सेकेंड नमबर का हाइवे है अब फर्स्ट नंमर पे वम्पे जो देली बॉम्पे बन रहा है वो सबसे बड़ा हाई-वै हो जाएगा तो तो मैं वुड़काओं से कहा था है तो वो मत् Elda के रास्ते हो तो वह मत्रुआ से इसके वाद मैं ताज एक्सप्रेस पर चड़ गया ताज एक्सप्रेस पर की येक कूछ जादे कड़ भी है तो उसका मैं अलग से ही वीडियो सूट कर रहा हूँ एक कुछ अजीब सा हुत मेरे साथ वो मैं नेस्ट वीडियो में सूट कर रहा हूँ मैं आपको जरूर दिखाऊंगा और जरूर डिटेल में बताऊंगा क्या हुआ था मेरे साथ तो मत्रव बंद्रवन इससे चड़ते हुए मैं अब मैं चड़ गया हूँ आगरा नकलाव एक्सप्रेस बेपे तो बेसिकली मुझे आपको यह दिखाना था कि इसकी जो विल्ड क्वाल्टी है इसका जो इस्टेचर है इसके जो पॉल का डेजाइन है वो कितना सुन्दर अच्छी स्पीड आप हंडेट की स्पीड तक अलावड है इस पर तो हंडेट की स्पीड में गाड़ी आप होती आसान तरीके सिला सकते हैं और इस समय यह बिल्कुल खाली मिलेगा ज्यादा ट्रेफिक नहीं रहता है आप देख सकते हैं बहुत दूर दूर गाड़ियां च मुझे मुझेa इक्षетр रोंज होता है तो आगरा से की बीच में सिस्फ्क इसक्रेंड जगा हुआ तो यह एक नेशनल हाईवे की कटागरी में आता है तो यहां पर फास्ट टेक काम करता है दाज एक्सेज बे फास्ट टेक काम नहीं करता है वो मैं नेस्ट वीडियो में आपको बताऊंगा बहुत ही अजीव है ना कि हम टोल पर पहुंच गये हैं और यहां फास्ट टेक काम कर रहा है तो जैसे हमारी पहली गाड़ी जाएगी उसके बाद एक गाड़ भी खड़ा हुआ था जो इस सारा कर रहा था रुखने का चलने का जो होता कि है फास्ट टेक में थोड़ा सा डिस्टेंस रखनी पड़ती है और यहां का जो चार्ज है वो एक सुसाट रुपए है एक टोल का जो ताज एक्स्प्रिस पे का चार्ज एक सुसाट रुपए है इस टोल का भी सेम चार्ज है एक सुसाट रुपए एक टोल क्रोस करने का ज़िए आप एक साथ पे करते हैं तो साइज थोड़ा से दिस्क करते हैं आप पोल का जो एलेक्टिक पोल है उसका इस्टचर देखिया आप दौन्हों तरफ जुका रखा है बहुत ही अच्छा लोक आता है बहुत ही अच्छा डियाइन देखने है बहुत ही अच्छा लगता है बहुत ही मज़ा आता है मतलब जो ताज एक्स्प्रेस की फीलिंग है उससे तो बहुत ही अच्छी फीलिंग आती है क्योंकि यह हाइवे नया बना है और कोई भी कड़ा नहीं है बिलकुल रोड जो है बिलकुल स्मूथ है ट्रेफिक भी बहुत ही कम रहता है दोनों तरप तोड़ा से डिजाइन बनाया हुए है साइज लूप देने के लिए तो लवहाद 10 से 15 किलमेटर पर इस तरीके के आपको छोटे-छोटे-छोटे पार टाइप के मिल आएंगे और उस पर थोड़ा सा डिजाइन बनाया हुए है लोगों ने इस तरीके के देखने बड़ा खेते हैं हर्याली है बिल्कुरू खुला मैदान है तो मुझे एचुली 115 किलमेटर ही जाना था उसके बाद मैं टावा के लिए उतर रहा हुए तो जस्मन अगर के लिए पहला कट आता है तो उस कट से मैं बाहर निकल रहा हूँ आस ऐग रहने से हमारा बहुत ही अच्छा टैम बज़ जाता है मगर खुछ जगे फास्टेक काम करता है कुन hair आ zucch Уiltry के छ चंदर में एक एक पीडियो मैं इसके बाद जो 30 में डालने वाला हूँ उसी के संदर में डालने वाला हूं इसके बाद हम आ गये हैं नैशनल हाइवे 19 पर यह उसी हाइवे का पार्ट है एनेच टू का ही पार्ट है यह आगरा से जो कानपुर के लिए जाता है उसी का यह बार्ट है दुबारा हम उसी पर आ गये है और यह एक्सरेब जो उपर से न एक्सपेस देशेब चला गया तो इस पर ट्रेफिक कापी कम हो गया और रोड कापी अच्छे कर दिया गया पहले से तो बहुत ही अच्छे हो गया विश्में कापी तूट लिया था मगर बहुत ही बढ़िया हो गया बिलकुर क्यांत वीडियो आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो लाइक चल जीए सेव चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे नेच वीडियो ते पिलता हूं आप से थेंक्यू